प्यारे साथियों नमस्कार। आज हमारी स्क्रीन पर है युग पुरुष कबीर। वो कबीर जिसने कहा कि मसी कागज छुयो नहीं, कलम गही नहीं हाथ। वो कबीर जो बाह्य आडंबरों का विरोधी था, वो कबीर जो मानवतावादी था, वो कबीर जिसने केवल एक ही जाति मानी, मानव जाति। ऐसे कबीर को आज हम पढ़ेंगे। कबीर से संबंधित तमाम उक्तियां, तमाम कथन, तमाम रचनाएं, तमाम बातें करेंगे आज के हम इस सेशन में। थोड़ा लंबा सेशन होगा, लेकिन कबीर से आपका कोई प्रश्न उम्मीद है कि नहीं छूटेगा। आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो हम किसी भी कवि को पढ़ने से पहले, किसी भी लेखक को पढ़ने से पहले उसके जीवन पर थोड़ा सा प्रकाश डालते हैं। तो आइए थोड़ा सा हम इनके जीवन पर प्रकाश डालते हैं। सबसे पहले हम जन्म की बात करते हैं। तेरह सौ अट्ठानबे ईस्वी, संवत चौदह सौ पचपन। क्या सन तेरह सौ अट्ठानबे ईस्वी में जन्म होता है कबीर का? और आप जानते हैं कहां होता है? काशी, उत्तर प्रदेश में होता है जन्म। और पंद्रह सौ अठारह ईस्वी में देहावसान हो जाता है। मृत्यु स्थान की अगर हम बात करें तो इनका मृत्यु स्थान मगहर जिला बस्ती में है, क्योंकि वे एक आडंबर को तोड़ने के लिए मगहर पहुंचते हैं। लोग कहते हैं कि मगहर में जो मरता है वो कभी स्वर्ग को नहीं जाता है, इसीलिए शायद कबीर वहां पर गए थे कि मैं मगहर में मरूंगा, देखता हूं मैं स्वर्ग में जाता हूं अथवा नहीं। इस आडंबर को तोड़ने के लिए, इस किंवदंती को तोड़ने के लिए वो मगहर को गए थे। सन पंद्रह सौ अठारह ईस्वी की बात है। पालन पोषण की अगर हम बात करें तो नीरू और नीमा नाम के दो जुलाहा दंपत्ति थे जिन्होंने इनका पालन पोषण किया। अर्थात कबीर का जन्म नहीं हुआ था, कबीर अवतरित हुए थे, ऐसा हम कह सकते हैं। तमाम इनके बारे में अफवाहें हैं, तमाम इनके बारे में किंवदंतियां हैं, लेकिन हम आज उन्हीं बातों पर चर्चा करेंगे। हम आज उन्हीं बातों को रखेंगे यहां पर जो एकदम प्रमाणित हैं, जो एकदम सत्य हैं, जो आपके एग्जाम में अपवाद पैदा नहीं करती हैं। तो नीरू अली और नीमा ये दो जुलाहा दंपत्ति थे, इनके द्वारा इनका पालन पोषण किया गया था। और ये कोई नहीं जानता कि कबीर के माता पिता असली कौन थे। कुछ लोग ऐसा भी मानते हैं कि एक विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से कबीर का जन्म हुआ था। इनके परिवार की अगर हम बात करें तो इनकी पत्नी का नाम लोई था और पुत्र का नाम कमाल था और पुत्री का नाम कमाली था। बस इतना ही प्रमाण मिलता है इनके बारे में। अगर हम गुरु की बात करते हैं तो कबीर के गुरु थे रामानंद, ठीक है, लेकिन मुसलमान भक्त जितने हैं वे सब शेख तकी को इनका शिष्य मानते थे, ठीक है, शेख तकी का शिष्य मानते थे कबीर को। जितने भी मुस्लिम भक्त हैं वे कहते हैं कि शेख तकी जो है वही Kabeer das जी के क्या हैं, सच्चे गुरु हैं। लेकिन वहीं हिंदू लोग क्या और प्रमाण क्या है, प्रमाण पूरा रामानंद है कि रामानंद चेताओ कह के, चेतायो कह के Kabeer das ने स्वयं कहा कि हमारे गुरु रामानंद हैं। तो रियल रामानंद हैं, लेकिन कुछ लोग इनको शेख तकी का भी शिष्य मानते हैं। अच्छा, कबीर शब्द आया है तो इसकी भाषा पर जरा गौर करते हैं। अरबी भाषा का है शब्द कबीर और अरबी भाषा का शब्द कबीर है, तो इसका अर्थ क्या होता है? कबीर का अर्थ होता है महान या फिर श्रेष्ठ। ठीक है, कबीर का अर्थ क्या होता है? महान या फिर श्रेष्ठ। आप लोग एक बार इस सेशन को शेयर कर देते तो ज्यादा बेहतर था। ठीक है, इस सेशन को एक बार शेयर कर दो तो ज्यादा बेहतर है भैया, बड़ी मेहनत के बाद कुछ ला पाते हैं। ठीक है, चलिए, क्लास सही चल रही है, कोई दिक्कत नहीं है यहां पर, क्लास तो अच्छी चल रही है, कहीं पर भी लोचा नहीं है। हम्म, ठीक है, तमाम लोग हमारे साथ जुड़े हुए भी हैं। अतेंद्र कुमार जी हैं, क्यूट रजा जी हैं, एम, राज जी एमपी से हैं, अतेंद्र कुमार अंबेडकर नगर से हैं। चलिए ठीक है, राकेश नेता गोस्वामी जी हैं, अंजलि जी हैं, रचना दीक्षित जी हैं, पुष्पराज सिंह चौहान जी हैं, बिल-, बिल्कुल भैया प्रणाम है, खुश रहिए। और लक्षिता शर्मा जी हैं और वसंत चावला जी हैं। ठीक है, चलिए अनुराग जी भी हैं हमारे साथ। चलिए कोई बात नहीं, अब हम लोग पढ़ते हैं, केवल पढ़ते हैं। ठीक है, तो कबीर अरबी भाषा का शब्द है। बोलो कबीर किस भाषा का शब्द है? तो कबीर अरबी भाषा का शब्द है। अगर हम बात करें कि कबीर का अर्थ क्या होता है, तो कबीर का अर्थ होता है महान या फिर श्रेष्ठ। ठीक है, इतनी बात क्लियर हुई। Kabeer das दिल्ली सुल्तान सिकंदर लोदी के समकालीन थे। ऐसा माना जाता है कि सिकंदर लोदी का भी गुरु शेख तकी थे। सिकंदर लोदी के गुरु शेख तकी और कबीर के गुरु शेख तकी, ऐसा माना जाता है। Kabeer das दिल्ली के सुल्तान सिकंदर लोदी के समकालीन थे और सिकंदर लोदी जो था इसके द्वारा कबीर पर किए गए अत्याचारों का उल्लेख हमें अनंत दास द्वारा लिखी गई कबीर परिचय में मिलता है। पॉइंट टू बी नोटेड, अगर हम आपसे पूछें कि कबीर परिचय किसका लिखा गया है, किसके द्वारा लिखा गया है, तो आप बोलेंगे अनंत दास के द्वारा लिखा गया है। और मिलता क्या है इसमें? इसमें प्रमाण मिलता है कि शेख तकी ने इन पर, सॉरी, सिकंदर लोदी ने इन पर बहुत अत्याचार किए। सिकंदर लोदी सम्राट हुआ करता था भाई, वो उस समय का, उनके इधर का।
और बावन कसनी नाम की एक पुस्तक आती है तो उसमें बावन वार किए गए थे कबीर पे, मतलब बावन बार इनको सताने की, मारने की चेष्टा की गई थी। तो बावन कसनी नाम की, खैर वो प्रामाणिक नहीं है। तो कबीर चरित्र बोध प्रथम ग्रंथ है। क्या? कबीर चरित्र बोध जो है वो प्रथम ग्रंथ है जिसमें कबीर का आविर्भाव काल 1455 विक्रमी संवत यानी सन तेरह सौ अट्ठानबे स्पष्ट उल्लेख मिलता है। तो कबीर चरित्र बोध, ठीक है, समझ में आया, इतनी बात समझ में आया। चलो आगे बढ़ते हैं। अब अब बात कर लेते हैं, मुस्लिम परंपरा शेख तकी को कबीर का गुरु मानती है, अभी मैंने पहले ही आपको बात बता दी है। जबकि दबिस्तान के लेखक इतिहासकार मोहसिन फानी और पैशाची भाषाकृत प्रसंग पारिजात के लेखक चेतन दास ने रामानंद को कबीर का गुरु माना है, जो अद्यतन प्रमाण से भी सर्वमान्य है और कबीर दास जी ने स्वयं भी कहा है। समझ में आया? दबिस्तान के लेखक कौन है? इतिहासकार मोहसिन फानी है दबिस्तान के लेखक। दबिस्तान में भी यह प्रमाण मिलता है कि कबीर के गुरु रामानंद थे। उधर दबिस्तान मोहसिन फानी और प्रसंग पारिजात, ये पैशाची भाषा की लिखी, पैशाची भाषा में लिखी गई है प्रसंग पारिजात, और इस प्रसंग पारिजात के लेखक हैं चेतन दास। तो प्रसंग पारिजात के लेखक चेतन दास और उधर मोहसिन फानी अपने Rachana ग्रंथ दबिस्तान में, इतिहास ग्रंथ में, दोनों में कबीर को रामानंद का शिष्य बताते हैं, यानी कबीर के गुरु रामानंद बोले जाते हैं। ठीक है, <clears throat> सर्वप्रथम कबीर को बानियों का, कबीर की बानियों का प्राचीनतम नमूना गुरु ग्रंथ साहिब में मिलता है। सर्वप्रथम कबीर की बानियों का प्राचीनतम नमूना गुरु ग्रंथ साहिब में मिलता है। कबीर की बानियों का प्राचीनतम नमूना कहां मिलता है? गुरु ग्रंथ साहिब में मिलता है। और कबीर की बानियों को संकलित करने का श्रेय जाता है बीजक में उनके शिष्य धर्मदास के द्वारा, क्योंकि कबीर ने स्वयं कहा कि मसी कागज छुयो नहीं, कलम गही नहीं हाथ, हम पढ़े लिखे नहीं हैं, हम तो बस। कबीर का तो यह मानना था क्या कि यह तन जारऊं छारी के कहो कि पवन उड़ा। वो तो वो तो मानते हैं कौन जायसी कि यह तन जारो मसी करो लिखो राम का नाम, लेखन करो करंक की लिख लिख राम पठाओ, लिख लिख राम पठाओ।
ठीक है, तो अब देखिए कबीर पढ़े लिखे नहीं थे, इसलिए कबीर केवल गाते थे, कबीर केवल भजन सुनाते थे। लिखता कौन था? लिखता था धर्मदास। बीजक में संकलन किया और आगे जाकर के कबीर का उत्तराधिकारी भी धर्मदास बनता है। तो यहां पर बीजक जिसमें साखी, शब्द और रमैनी है, धर्मदास का है और धर्मदास ने इसमें संकलित किया है। बीजक तीन भागों में विभाजित है, एक भाग साखी कहलाया, दूसरा शब्द और तीसरा रमैनी। कबीर का काव्य अगर आपसे पूछ लिया जाए कि कबीर का काव्य कैसा है, तो कबीर का काव्य निबंध काव्य है। कैसा है? निबंध काव्य है। प्रबंध नहीं कह सकते, मुक्तक नहीं कह सकते, कबीर का काव्य निबंध काव्य है। ठीक है, रचनाएं अगर हम बात करें तो रचनाएं जानने से पहले हम ये जानते हैं, रामदास गौड़ है यहां पर, दौड़ नहीं गौड़। रामदास गौड़ ने इकहत्तर पुस्तकों की लंबी सूची दी है। रामदास गौड़ कितनी पुस्तकें मानते हैं कबीर की लिखी हुई? इकहत्तर। कौन? रामदास गौड़। उधर रामकुमार वर्मा ने इक्यावन पुस्तकों की तालिका दी, कहा कि इक्यावन पुस्तकें हैं। आठ उसमें से हटा करके तैंतालीस पुस्तकें कहते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। रामदास गौड़ कहते हैं इकहत्तर पुस्तकें, रामकुमार वर्मा कहते हैं इक्यावन पुस्तकें, और रामकुमार वर्मा के बाद हजारी प्रसाद द्विवेदी जब लिखते हैं तो वो कहते हैं केवल तैंतालीस ही मानी जा सकती हैं, लेकिन तैंतालीस में से तो तीन है, साखी शब्द रमैनी कह सकते हो, बाकी कुछ नहीं है। आ, मूल तो उनका बीजक ही है। तो कुछ ग्रंथों के नाम इस प्रकार हैं जो कि तैंतालीस माने गए हैं, उनमें से अगाध मंगल, अनुराग सागर, अमरमूल, अक्षरखंड की रमैनी, अक्षर भेद की रमैनी, उग्र गीता, कबीर की बानी, कबीर गोरख की गोष्ठी, कबीर साखी, बीजक, ब्रह्म निरूपण, मोहम्मद बोध, रेख्ता, विचारमाला, विवेक सागर, शब्दावली, हंस मुक्तावली और ज्ञान सागर इत्यादि तमाम इनकी पुस्तकें मानी जाती हैं। अक्षरखंड की रमैनी, अगाध मंगल, अनुराग सागर, अमरमूल, अक्षरखंड की रमैनी, अक्षर भेद की रमैनी, उग्र गीता, कबीर की बानी, कबीर गोरख की गोष्ठी, कबीर की साखी, बीजक, ब्रह्म निरूपण, मोहम्मद बोध, रेख्ता, विचारमाला, विवेक सागर, शब्दावली, हंस मुक्तावली और ज्ञान सागर। इतनी पुस्तकें मानी जाती हैं कबीर की। और भी तैंतालीस पुस्तकें मानते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी, और इकहत्तर पुस्तकें मानते हैं कौन?
रामदास गौड़, और इक्यावन पुस्तकें मानते हैं रामकुमार वर्मा। लेकिन बहुत मुख्य जो पुस्तकें हैं जो बार बार पूछी जाती हैं, यहां पर हमने दी। साखी की अगर हम बात करें तो ये संस्कृत के साक्षी शब्द का विकृत रूप है, अर्थात साखी एक तद्भव शब्द है जो साक्षी का है। साक्षी तत्सम शब्द है और साखी तद्भव शब्द है, तो उस संस्कृत का विकृत रूप है और धर्मोपदेश के अर्थ में प्रयुक्त हुआ है। कबीर की शिक्षाओं और सिद्धांतों का निरूपण अधिकतर साखियों में हुआ है। ये दोहा छंद में लिखी गई हैं। साखियां किस छंद में हैं, तमाम बार प्रश्न बना। और एक प्रश्न यह भी बनता है कि कबीर के दोहों को क्या कहा जाता है, तो साखी कहा जाता है। साखियां किस छंद में है, दोहा छंद में है। भाषा साखियों की कैसी है, तो सधुक्कड़ी भाषा है। सधुक्कड़ी जिसको आचार्य शुक्ल तो सधुक्कड़ी मानते हैं, बाकी अधिकांश लेखक पंचमेल खिचड़ी कहते हैं कबीर की भाषा को। राजस्थानी और पंजाबी मिली हुई जो भाषा है सधुक्कड़ी भाषा या पंचमेल खिचड़ी कहते हैं। कबीर की साखी के संस्कृत छंदों में रूपांतरण करता है डॉक्टर उमाशंकर शर्मा। अगर आपसे ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कबीर की साखियों का संस्कृत में क्या करने वाले, रूपांतरण करने वाले या संस्कृत में अनुवाद करने वाले कौन हैं, तो वे हैं डॉक्टर उमाशंकर शर्मा। ठीक है, साखियों के संबंध में कबीर के मत कि साखी आखी ज्ञान की समुझ लेहु मन माही, साखी आखी ज्ञान की समुझ लेहु मन माही, बिनु साखी संसार को झगड़ा छूटत नाही कबीरा, बिन साखी संसार को झगड़ा छूटत नाय। साखी आखी ज्ञान की, साखी आखी ज्ञान की समुझ लेहु मन माही। फिर है हरजी यह विचारिया, हरजी यह विचारिया साखी कहो कबीर, और भव सागर में जीव है जो पकड़े यह तीर। यह भी कबीर ने लिखा। अब आती है बात शब्द की। कबीर के शब्द गेय पदों में रचे गए, विभिन्न राग रागिनियों का निर्वाह हुआ, प्रचुर मात्रा में तमाम राग रागिनियां शब्दों में इनके पाई जाती हैं। और इसकी भाषा तत्कालीन मध्य देश की भाषा ब्रज भाषा है। इसमें कबीर ने आध्यात्मिक एवं रहस्यवादी अनुभूति की व्यंजना की है तथा साधना के अर्थों के बोध के लिए प्रतीकों का भी प्रयोग मुक्त रूप से किया है। इसमें कबीर की प्रेम और अंतरंग साधना की अभिव्यक्ति हुई है शब्दों में। ठीक है, फिर आता है रमैनी। इसमें थोड़ा सा इंपॉर्टेंट चीज है। रमैनी दोहा एवं चौपाई में है, जैसे रामचरितमानस है ऐसे ही रमैनी जो है वो दोहा और चौपाई में है। इसमें कबीर ने रहस्यवादी और दार्शनिक विचारों को प्रकट किया है। इसकी भाषा कैसी भाषा है अभी बताएंगे, इसकी भाषा कैसी, यहां पे नहीं लिखा। संत विचारदास के अनुसार रामणी शब्द है, ठीक है। संत विचारदास के अनुसार रामणी शब्द है, ब्रज भाषा ही है, भाषा इसकी ब्रज भाषा से मिश्रित मिलती जुलती, बाकी तो आप जानते हो कबीर की पंचमेल खिचड़ी है। तो रामणी शब्द का रूपांतरण है। अब यहां पर एक प्रश्न बनेगा कि रमैनी को रामणी शब्द से व्युत्पन्न किसने माना है, तो आप क्या लिखेंगे? लिखेंगे संत विचारदास। क्या लिखेंगे? संत विचारदास ने रमैनी को रामणी से उत्पन्न माना है। फिर परशुराम चतुर्वेदी व हजारी प्रसाद द्विवेदी ने रामायण से। अब डॉक्टर परशुराम चतुर्वेदी और हजारी प्रसाद द्विवेदी कहते हैं दरअसल वो रामायण का ही नाम है रमैणी, रामायणी और रामायणी से रमैनी हो गया और कुछ नहीं है। गोविंद त्रिगुणायत रमैनी लोकगीतों का एक काव्य प्रकार मानते हैं। कहते हैं रमैनी जो है ये लोकगीतों का एक प्रकार है, डॉक्टर गोविंद त्रिगुणायत मानते हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी क्या कहते हैं? रमैनी रामायण से है। हजारी प्रसाद द्विवेदी के साथ साथ डॉक्टर परशुराम चतुर्वेदी क्या कहते हैं? कहते हैं रामायण से है। लेकिन विचारदास कहते हैं कि ये रामणी से है। ठीक। आईन ए अकबरी में, आईने अकबरी में उल्लेख मिलता है कि कबीर की मृत्यु के बाद उनके शव का अंतिम संस्कार करने के लिए उनके दो शिष्यों वीर सिंह बघेल, ठीक है, मतलब आईने अकबरी में यह उल्लेख मिलता है कि कबीर के देहावसान के पश्चात उनके दो शिष्यों में बड़ा लफड़ा हुआ था। एक शिष्य इनके कौन थे? वीर सिंह बघेल, और दूसरे थे बिजली खां। बनारस के राजा थे वीर सिंह बघेल। क्या थे? वीर सिंह बघेल जो थे ये क्या थे? ये बनारस के राजा थे और बिजली खां गोरखपुर का नवाब था। इसके मध्य विवाद हुआ था। बिजली खां ने आमी नदी के किनारे मगहर में कबीर का मजार बनवाया था। आदि ग्रंथ में साखियों को क्या कहा गया है? अगर आपसे यह प्रश्न पूछ लिया जाए तो आदि ग्रंथ में साखियों को श्लोक कहा गया है। ठीक है, श्लोक यानी कि श्लोक का ही बिगड़ा हुआ रूप है श्लोक।
कबीर ग्रंथावली में 403 पद हैं, 15 राग में हैं। कबीर ग्रंथावली में 403 पद 15 रागों में है। कबीर ग्रंथावली काशी संस्करण में 809 साखी और 59 अंग इसमें दिए गए हैं। ठीक है, 809 साखी कबीर ग्रंथावली में है, 59 अंग हैं और कबीर ग्रंथावली 403 पद 15 राग में है, लेकिन जो काशी संस्करण है इसमें 809 साखी और 59 अंग है। महात्मा कबीर के संबंध में विचारकों के मत क्या हैं? <clears throat> देखिए, आप लोग शेयर जब नहीं करते हैं तो बड़ा बड़ा हमको मतलब परेशानी होती है कि सामने कम लोग होते हैं और फिर मोटिवेशन नहीं आता है। सामने लोग ज्यादा, जब भीड़ होती है तो मजा आता है, इसलिए आप स्टेटस वगैरह लगा लिया करो यार कभी-कभी, है ना। महात्मा कबीर के संबंध में विचारकों के क्या मत हैं वो समझो, जो इंपॉर्टेंट ज्यादा है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कबीर के साहित्य में प्रयुक्त भाषा सधुक्कड़ी भाषा है। तो ये तो पॉइंट खैर आपको पता होगा। डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने कबीर के साहित्य में प्रयुक्त भाषा को पंचमेल खिचड़ी कहा। तो हमने कहा केवल सधुक्कड़ी आचार्य शुक्ल एक दो लोग कहते हैं, बाकी सब पंचमेल खिचड़ी कहते हैं, तो उसमें टेंशन लेने की बात नहीं है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कबीर को भाषा या वाणी का डिक्टेटर कहा है। क्या थे? कबीर भाषा के डिक्टेटर थे। और कबीर उजाड़ का फूल है, उसे माली की आवश्यकता नहीं है सींचने के लिए, वो तो ऐसे ही उत्पन्न होने वाला व्यक्ति है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने यह बात कही थी। डॉक्टर बच्चन सिंह ने कबीर की भाषा को संत भाषा कहा है। ठीक है, ये ध्यान रखना, कबीर की भाषा को पंचमेल खिचड़ी, सधुक्कड़ी ये ना कह करके संत भाषा कहने वाले कौन हैं? डॉक्टर बच्चन सिंह हैं। और पिछली बार बच्चन सिंह से बहुत सारे कथन आए थे, तो हम यहां पर बच्चन सिंह के भी कथन ढूंढ ढूंढ के लाए हैं ढंग से। हिंदी भक्ति काव्य का प्रथम क्रांतिकारी पुरस्कृत, प्रथम का क्रांतिकारी पुरस्कर्ता, पुरस्कर्ता लिख लीजिए, पुरस्कर्ता ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। हिंदी भक्ति काव्य के प्रथम पुरस-, क्रांतिकारी पुरस्कर्ता कबीर हैं। डॉक्टर बच्चन सिंह क्या कहते हैं? हिंदी काव्य के, हिंदी भक्ति काव्य का प्रथम क्रांतिकारी पुरस्कर्ता कबीर है। कौन है? कबीर है। और उन्हें सुधारक कहना उनके महत्व को कम करना है, उन्हें सुधारक कहना उनके महत्व को कम करना है। वह एक ऐसे धर्म की स्थापना करना चाहते थे जिसमें न कोई हिंदू हो, न मुसलमान, न कोई मौलवी हो, न पुरोहित, न कोई शेख हो, न कोई ब्राह्मण, सब मनुष्य हो। और यह क्रांतिकारी कदम था, न कि सुधारवाद। डॉक्टर बच्चन सिंह का कथन है कि कबीरदास ऐसे समाज की स्थापना करने चाहते थे जिसमें ना कोई हिंदू हो, ना कोई मुसलमान हो, ना कोई मौलवी हो, ना कोई पादरी हो, ना कोई पुरोहित हो। ऐसे समाज। तो कबीर को हम क्या, कबीर को हम सुधारक नहीं कहेंगे, नहीं तो उनके महत्व को कम करना है। ठीक है। डॉक्टर बच्चन सिंह, कबीर ने साहित्य के लिए साहित्य नहीं लिखा। मस्त मौला राम को साहित्य से क्या अलग की शाम पर उनका उच्छल आवेग, संवेदना, गहरा जीवन बोध उनके कहन को साहित्य बना देते हैं। डॉक्टर बच्चन सिंह, कबीर ने साहित्य के लिए साहित्य नहीं लिखा। मस्त मौला राम को साहित्य से क्या अलग की राम पर उनका उच्छल आवेग, मानवीय संवेदना, गहरा जीवन बोध उनके कहन को साहित्य बना देते हैं। डॉक्टर बच्चन सिंह, दीन दुखियों के लिए लड़ने वाले व्यक्ति का काव्य काव्यत्व से रिक्त हो ही नहीं सकता। फिर समझो, दीन दुखियों के लिए लड़ने वाले व्यक्ति का काव्य काव्यत्व से रिक्त हो ही नहीं सकता। उनकी कविता की भाषिक संरचना जो औरों से अलग है, बताती है कि ये कवि की वैश्विक दृष्टि के अनुरूप है। उनकी संरचना को मुख्यतः विसंगतियों के विसंगतियों, विरोधाभासों और विडंबनाओं से बुना गया है। उसकी बुनावट एक अलग काव्यशास्त्र के निर्माण की मांग करती है। कथन डॉक्टर बच्चन सिंह का है। किसका है? डॉक्टर बच्चन सिंह का कथन है कि कबीर कबीर दीन दुखियों के लड़ने वाले व्यक्ति का काव्य काव्यत्व से रिक्त नहीं हो सकता। उनकी कविता की भाषिक संरचना जो औरों से अलग है, बताती है कि यह कवि की वैश्विक दृष्टि के अनुरूप है। उनकी संरचना को मुख्यतः विसंगतियों, विरोधाभासों और विडंबनाओं से बुना गया है और उसकी बुनावट एक अलग काव्यशास्त्र के निर्माण की मांग करती है। डॉक्टर बच्चन सिंह। कबीर का सौंदर्य बोध, कबीर का सौंदर्य बोध अपारंपरिक और यथार्थवादी है, अतः उनके लिए पृथक सौंदर्य शास्त्र का निर्माण करना पड़ेगा। डॉक्टर बच्चन सिंह। अलग काव्यशास्त्र की मांग करते हैं कौन? डॉक्टर बच्चन सिंह। अलग सौंदर्य शास्त्र की बात करते हैं कौन? डॉक्टर बच्चन सिंह। ध्यान दीजिएगा, हजारी प्रसाद द्विवेदी के कथन आप समझिए। तो कबीर तो उजाड़ का फूल है, वो आप समझ चुके, बता चुके हम। हिंदी साहित्य के हजार वर्षों के इतिहास में, हिंदी साहित्य के हजार वर्षों के इतिहास में कबीर जैसा व्यक्तित्व लेकर कोई उत्पन्न नहीं हुआ। महिमा में यह व्यक्ति केवल एक ही प्रतिद्वंदी जानता है, तुलसीदास। महिमा में यह व्यक्ति केवल एक ही प्रतिद्वंदी को जानता है, तुलसीदास। ठीक है, तुलसीदास, प्रतिद्वंदी तुलसीदास। हिंदी साहित्य के हजार वर्षों में, अब हजार आया है तो हजार से हजारी याद रखना, हजार वर्षों में हजारी प्रसाद द्विवेदी, हिंदी साहित्य के हजार वर्षों के इतिहास में कबीर जैसा व्यक्तित्व लेकर कोई उत्पन्न नहीं हुआ। महिमा में यह व्यक्ति केवल एक ही प्रतिद्वंदी जानता है, तुलसीदास। फिर समझिए, पंद्रहवीं शताब्दी में कबीर सबसे शक्तिशाली और प्रभावोत्पादक व्यक्ति थे हजारी प्रसाद द्विवेदी। कबीर ने कविता लिखने की प्रतिज्ञा करके बातें नहीं कही थी, उनको छंदों, योजना, उक्त वैचित्र और अलंकार विधान पूर्ण रूप से स्वाभाविक और अत्यंत साधित है। कबीर ने कविता लिखने की प्रतिज्ञा करके अपनी बातें नहीं कही थी हजारी प्रसाद द्विवेदी। कबीर ने कबीर ने कविता लिखने की प्रतिज्ञा, कविता लिखने की प्रतिज्ञा करके अपनी बातें नहीं कही थी। उनको छंद, उनकी छंद योजना, उक्ति वैचित्र्य और अलंकार विधान पूर्ण रूप से स्वाभाविक और अत्यंत साधित है। ये कहता है, कहते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी, युवावतार की शक्ति और विश्वास लेकर वे पैदा हुए और एक वाक्य में उनके व्यक्तित्व को कहा जा सकता है कि वह सिर से पैर तक मस्त मौला, बेपरवाह, दृढ़ उम्र, उग्र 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 और कुसुमादपि कोमल, वज्रादपि कठोराणी। ये थे कबीर। क्या थे? मस्त मौला थे कबीर, कुसुमादपि कोमल और वज्रादपि कठोर, कुसुम से भी कोमल और उनका हृदय वज्र से भी कठोरता कबीर का। इसने कहा हजारी प्रसाद द्विवेदी। कबीर पहुंचे हुए ज्ञानी थे, कबीर पहुंचे हुए ज्ञानी थे। उनका ज्ञान पोथियों से चुराई हुई सामग्री नहीं था और न वह सुनी सुनाई बातों का बेमेल भंडार ही था। वो सिर से पैर तक मस्त मौला, आदत से अक्खड़, भक्तों के सामने निरीह, वेशधारी के आगे प्रचंड, दिल के साफ, दिमाग से दुरुस्त, भीतर से कोमल, बाहर से कठोर, जन्म से अस्पृश्य और कर्म से वंदनीय थे। महान हजारी प्रसाद द्विवेदी का कथन। किसका? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का कथन है कि कबीर पहुंचे हुए ज्ञानी थे, उनका ज्ञान पोथियों से चुराई हुई सामग्री नहीं था, वो ना और न वह सुनी सुनाई बातों का बेमेल भंडार ही था। वो सिर से पैर तक मस्त मौला, आदत से अक्खड़, भक्तों के सामने निरीह, वेशधारी के आगे प्रचंड, दिल के साफ, दिमाग से दुरुस्त और भीतर से कोमल, बाहर से कठोर, जन्म से अस्पृश्य और कर्म से वंदनीय थे कबीर हजारी प्रसाद द्विवेदी।
जैसा कबीर का जीवन संसार से ऊपर उठा था, वैसा ही उनका काव्य भी साधारण कोटि से ऊंचा उठा है। डॉक्टर श्याम सुंदर दास, भूमिका कबीर ग्रंथावली की। कबीर ग्रंथावली की भूमिका में डॉक्टर श्याम सुंदर दास लिखते हैं, बाबू श्याम सुंदर दास लिखते हैं, जैसा कबीर का जीवन संसार से, जैसे कबीर का जीवन संसार से ऊपर उठा था, वैसा ही उनका काव्य भी साधारण कोटि से ऊंचा था। आचार्य शुक्ल के कथन समझिए कि इसमें कोई संदेह नहीं कि कबीर ने ठीक मौके पर जनता के उस बड़े भाग को संभाला जो नाथपंथियों के प्रभाव से प्रेम भाव और भक्ति रस से शून्य व शुष्क पड़ता जा रहा था। शुष्क से शुक्ल याद रखना, शून्य शुष्क शुक्ल याद रखना, इसमें कोई संदेह नहीं, इसमें कोई संदेह नहीं क्या कि कबीर ने ठीक मौके पर जनता के उस बड़े भाग को संभाला जो नाथ पंथियों के चक्कर में पड़ करके प्रेम भाव और भक्ति रस से शून्य और शुष्क पड़ता जा रहा था। फिर देखिएगा, भाषा बहुत परिष्कृत और परिमार्जित ना होने पर भी कबीर की उक्तियों में कहीं कहीं विलक्षण प्रभाव और चमत्कार हैं। प्रतिभा उनमें प्रखर थी, इसमें संदेह नहीं। कबीर ने अपनी झाड़ फटकार के द्वारा हिंदुओं और मुसलमानों का कट्टरपन दूर करने का जो प्रयास किया वो अधिकतर चिढ़ाने वाला सिद्ध हुआ, हृदय को स्पर्श करने वाला नहीं। कबीर ने भारतीय ब्रह्मवाद, सूफियों के भावात्मक रहस्यवाद, हठ योगियों के साधनात्मक रहस्यवाद, वैष्णवों के अहिंसात्मक रहस्यवाद, शुक्ल के कथन हैं कि कबीर ने भारतीय ब्रह्मवाद, सूफियों के भावात्मक रहस्यवाद, हठ योगियों के साधनात्मक रहस्यवाद, वैष्णवों के अहिंसावाद तथा प्रपत्तिवाद को लेकर अपना मत खड़ा किया आचार्य शुक्ल। फिर देखिए नाभादास क्या कहते हैं कि भक्ति विमुख जो धर्म ताहि अधर्म करि गायो, कबीर कानी राखी नहीं वर्णाश्रम सट दर्शनी। तो ये भक्तमाल में नाभादास ने कहा है क्या कि भक्ति विमुख जो धर्म ताहि अधर्म करि गायो, भक्ति विमुख जो धर्म ताहि अधर्म करि गायो, और कबीर कानी राखी नहीं वर्णाश्रम षट दर्शनी। ये नाभादास कहते हैं। कबीर पर लिखी गई प्रमुख Panktiyan डॉक्टर श्याम सुंदर दास कहते हैं, कृतियां, कृतियां हैं भैया ये कृतियां। डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने कबीर ग्रंथावली का संपादन किया। माता प्रसाद गुप्त ने कबीर ग्रंथावली लिखी या संपादन किया, और पारसनाथ तिवारी ने कबीर ग्रंथावली नाम से इनकी रचनाएं प्रकाशित की। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने कबीर वचनावली लिखी। क्या?
कबीर वचनावली अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, केवल कबीर लिखते हैं पुस्तक डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी। रामकुमार वर्मा संत कबीर और कबीर का रहस्यवाद दो पुस्तकें लिखते हैं। संत कबीर और कबीर का रहस्यवाद डॉक्टर रामकुमार वर्मा लिखते हैं। रामचंद्र तिवारी कबीर मीमांसा नाम की पुस्तक लिखते हैं। क्या लिखते हैं? कबीर मीमांसा, रामचंद्र तिवारी। आचार्य परशुराम चतुर्वेदी लिखते हैं कबीर साहित्य की परख। क्या लिखते हैं? कबीर साहित्य की परख। डॉक्टर रघुवंश कबीर एक नई दृष्टि लिखते हैं। क्या लिखते हैं? कबीर एक नई दृष्टि डॉक्टर रघुवंश की कृति है। और गोविंद त्रिगुणायत लिखते हैं कबीर की विचारधारा। कबीर की विचारधारा किसकी है? डॉक्टर गोविंद त्रिगुणायत की है। रामजी लाल कबीर दर्शन लिखते हैं। क्या लिखते हैं? कबीर दर्शन रामजी लाल की कृति है। और कबीर वांग्मय तीन भागों में भूपदेव सिंह ने लिखा है। अकथ कहानी प्रेम की पुरुषोत्तम अग्रवाल ने लिखा है। कबीर बानी के लेखक अली सरदार जाफरी हैं। और डॉक्टर धर्मवीर भारती कहते हैं कबीर बाज भी, कपोत भी और पपीहा भी है। कौन? डॉक्टर धर्मवीर भारती लिखते हैं कबीर बाज भी, कपोत भी, पपीहा भी कृति के नाम है। कबीर के आलोचक एक कबीर, ठीक, कबीर के आलोचक एक कबीर डॉक्टर धर्मवीर भारती की कृति। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी का प्रक्षिप्त चिंतन ये भी लिखते हैं डॉक्टर धर्मवीर भारती। और कबीर और रामानंद की किंवदंतियां डॉक्टर धर्मवीर भारती की कृति है। फिर देखिएगा कबीर की उलटबासियों का वर्गीकरण देखो करने वाले कौन हैं। डॉक्टर गोविंद त्रिगुणायत ने कबीर की उलटबासियों को तीन भागों में बांट दिया है कि एक तो अलंकार प्रधान इनकी उलटबासियां थीं, दूसरी अद्भुत रस प्रधान थी और तीसरी प्रतीक प्रधान थी, तीसरे प्रकार की। ठीक है, जैसे उदाहरण, नदियां जरि कोयला भई समुंदर लागी आग, ये उलटबासी है। नदियां जरि कोयला भई समुंदर लागी आग, मंछी रूखा चढ़ गई देख कबीरा भाग। ठीक है, यहां पर हम आपको बता दें, अगर आपको कबीर की सारी पंक्तियां पढ़नी है तो ऑलरेडी एक वीडियो हमारा प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है, सेम थंबनेल आपको मिलेगा, कबीर की प्रसिद्ध पंक्तियां, TGT PGT HindiSahitya, 19 minute बावन सेकंड का यह है और इसमें सारी कबीर की पंक्तियां मिलेंगी। लेकिन हम आपको यहां पर और भी पंक्तियां पढ़ाने की कोशिश करेंगे। अब ये कबीर की प्रसिद्ध पंक्तियां हैं जो एग्जाम में आती रहती हैं। मसि कागज छुयो नहीं कलम गही नहीं हाथी, किसने कहा? कबीर ने। संस्कीरत है कूप जल भाखा बहता नीर, संस्कीरत खारा कूप जल है भाखा बहता नीर। फिर मस कागज छुयो नहीं कलम गही नाथ, ये डबल हो गया। माली आवत देख के माली आवत देख के कलियन करी पुकार, फूली फूली चुन लई काल हमारी बार। कबीर। साईं के सब जीव हैं कीरी कुंजर दोए। ठीक, निसदिन खेलत रही सखियन संग, मोह बड़ा डर लागे। ये भी किसकी है? कबीर की है। माया महा ठगिनी हम जानी, किसकी पंक्ति? कबीर की। जाति न पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, और मोल करो तलवार को पड़ी रहन दो म्यान। मोरी चुनरी में परी गयो दाग पिया, मोरी चुनरी में परी गयो दाग पिया, लागा चुनरी में दाग, धुलाऊं कैसे लागा चुनरी में दाग। यहु संसार कागद की पुड़िया, बूंद परे घुली जाना है, भैया रामी चलो देसवा बिराना है। <clears throat> फिर मोरी चुनरी में पर गयो दाग पिया, नैना अंतरियाऊ तू ज्यों हो नैन झपेओ, और ना मैं देखूं और को ना तुही देखन देऊं। कि भीजे चुनरिया प्रेम रस बूंदन, गुरु मोहि घुटिया अजर पिलाई, दुलहिनी गावहु मंगल चार, हमरे घर आए राजा राम भतार, दुलहिनी गावहु मंगल चार। तनरत करी के मनरत करी हो, पंच तात बराती हो, तनरत करी के मनरति करी हो, पंच तत् बराती। और राम राम पिया मोरे पाहुने आए, मैं जो बन मैं माती, दुलहिनी गावहु मंगल चार। ठीक है, पाछे लागा जाई था लोक वेद के साथ। ये Panktiyan वह हैं जो हमारे उस वीडियो में नहीं हैं, जो भी हमने आपको दिखाया कि पाछे लागा जाई था लोक वेद के साथ, प्रो आगे ते सतगुरु मिला दीपक दिया हाथ। कबीर कहते हैं मैं तो लोक के वेदों के और पुराणों के चक्कर में पड़ के उनके पीछे लगा हुआ था, लेकिन जैसे ही सदगुरु मिले मुझे ज्ञान आ गया, है ना, उन्होंने ज्ञान का दीपक मेरे हाथ में थमा दिया। घूंघट के पट खोल रे तो को पिया मिलेंगे, किसका है? कबीर का है। सपने में साईं मिले सोवत लियो जगाए, संतो भाई आई ज्ञान की आंधी रे, संतो भाई आई ज्ञान की आंधी रे, भ्रम के टाटी सबे उड़ानी माया रहे न बांधी रे, संतो भाई आई ज्ञान की आंधी रे। फिर देखिए, पूजा सेवा नेम व्रत गुड़ियन का सा खेल, और गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो मिलाए। दशरथ तित्व तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है जाना। कबीर आपु ही देवा आपु ही पाती, आपु ही कुल आपु ही है जाति, और तत्वमसि इनके उपदेशा, ई उपनिषद कहाँ संदेशा। जाग बलिक औ जनक संवादा, दत्तात्रेय वह रस स्वादा। किसकी है? कबीर की है। इसमें स्टार लगाओ भैया, ये दशरथ बहुत बार पूछा गया है, समझ गए, बहुत बार पूछा गया है। ठीक, ये भी पूछा गया है, ये भी पूछा गया है। याज्ञवल्क्य का नाम देख करके लोग रामचरितमानस ठोक के आते हैं, इसको ध्यान दीजिए। ठीक है, गहना एक कनकते गहना इनमह भाव न दूजा, और कहन सुनन कोई दुई करी, पापिन एक मिजाज एक पूजा, एक निमाज एक एक पूजा। सूर समाना चंद में दहू किया घर एक, मन का चिंता तब भया कछु पुरबिला लेख। दिन भर रोजा रहत हैं रात हनत हैं गाय, यह तो खून वा बंदगी कैसे खुशी खुदाए। नैया बिच नदिया डूबती जाए, अरे मुझको तू क्या ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास रे। कहें कबीर खरी खरी, है ना, कि साईं के संग सासुर आई, संग न सूती स्वाद न जाना, गा जीवन सपने को नाई, साईं के संग सासुर आई। फिर देखो, हूं बलि कब देखोगे तो ही, आहनिस आतुर दर्शन कारण ऐसी व्यापी मोहि, हूं बलि कब देखोगी तो ही। फिर देखो, तुम जिन जानो गीत है यह निज ब्रह्म विचार, मैं कहता कागज आ, कहता आखिन की देखी, तू कहता कागज की लेखी। कवि कवि ने कविता मुए कापड़ी केदारो जाए, कैसे लुंची मुए बरतिया इनमें किन्हू पाए।
अग्नि जो लागी नीर में कांदो जरिया झारी, और दक, उतर दक्षिण के पंडिता मुये विचार विचार, ये दोनों एक ही हैं। पांडे कौन कुमत तो ही लागी, कसरे मुल्ला बांग निवाजा। ठीक, हरिजन्नी मैं बालक तोरा, मैं बालक तोरा, काहे ना अवगुण पकसहु मोरा। चलन चलन सब लोग कहत हैं, ना जानो बैकुंठ कहाँ। कुशल कुशल सब ही पूछत हैं, कुशल रहा ना कोय, जरा मुई ना भय मुआ, कुशल कहाँ ते होए। ठीक, पूरब जन्म हम बामन होते, ओछम ओछे करम तप हीना, और रामदेव को सेवा चूका पकड़ जुलाहा कीना। सूरा सो पहचानिए लड़े दीन के हेत, और पुरज पुरज कट भरे कबहु न छद के खेत। मूस तो मंजार खायो स्यारी खायो स्वान, उल्ट बासिया। संतो अचरज एक भा भारी, पुत्र धरल महतारी। हमन है इश्क मस्ताना, हमन दुनिया से यारी क्या। कबीर, अगर हम कहें कि कबीर पहले हिंदी के गजलकार थे, इसमें कोई गलत नहीं होगा, क्योंकि गजल की जो हमें आभा मिलती है कबीर की इन पंक्तियों में मिलती है। क्या? हमन है इश्क मस्ताना, हमन से होशियारी क्या, रहे आजाद या जग में, हमन दुनिया से यारी। हमन है इश्क मस्ताना, हमन दुनिया से, हमन है इश्क मस्ताना, हमन से होशियारी क्या, रहे आजाद या जग में, हमन से, हमन दुनिया से यारी क्या। ये कबीर की ये गजल है, ये समझिएगा, क्योंकि कबीर ने गजल भी लिखी है, आपको शायद ध्यान होगा। ये यूजीसी नेट 17-18 में आया हुआ क्वेश्चन है, 16 में शायद आया था, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और पहली बार उस समय आया था कि हमन है इश्क मस्ताना, हमन दुनिया से यारी क्या। ठीक, बाकी दुष्यंत कुमार को आप सुनते ही होंगे। दुष्यंत कुमार हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए, मेरे सीने में सही या तेरे सीने में सही, हो कहीं पर आग लेकिन आग जलनी चाहिए, हो कहीं पर आग लेकिन आग जलनी चाहिए, हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। और फिर बाढ़ की संभावनाएं सामने हैं और नदियों के किनारे घर बने हैं। समझने की बात है, एग्जाम सर पर है और पढ़ाई कम हो रही है, तो बाढ़ की संभावनाएं सामने हैं और नदियों के किनारे घर बने हैं। दुष्यंत कुमार की गजलें पढ़िएगा, आनंद आएगा। <clears throat> सबसे अच्छी मुझे वो लगती है <clears throat> आ, वो एक जंगल है तेरी आंखों में, मैं जिसे ओढ़ता बिछाता हूँ, वो गजल आपको सुनाता हूँ, मैं जिसे ओढ़ता बिछाता हूँ। एक जंगल है तेरी आंखों में, एक जंगल है तेरी आंखों में, एक जंगल है तेरी आंखों में, मैं जहां राह भूल जाता हूँ, मैं जिसे ओढ़ता बिछाता हूँ, वो गजल आपको सुनाता हूँ। तू किसी रेल सी गुजरती है, मैं किसी पुल सा थरथराता हूँ, मैं जिसे ओढ़ता बिछाता हूँ, वो गजल आपको सुनाता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। और हमारे साथ तमाम लोग जुड़े हुए हैं। जरा एक बार हम सबकी कमेंट लेना चाहेंगे कि कैसा लगा कबीर का ये सेशन। कबीर का सेशन बहुत ज्यादा मेहनत हुई, तीन चार किताबों से चीजें इकट्ठा की गई, तब आपके सामने परोसा गया है। ठीक है, चलिए, हाँ जी, अच्छा सुना देंगे भाई। TGT Hindi पेपर कब तक होगा? देखो वही तो सवाल सबका है, वही प्रश्न सबका है, और प्रश्नों की श्रृंखला में उलझे हुए हैं, उत्तर नहीं मिल रहा है इसका। लेकिन ये मानिए कि दो चार छह महीने, छह महीने बहुत हैं, छह से पहले ही हो जाएगा। आज ये क्या चल रहा है, जून चल रहा है, तो दिसंबर तक हो ही जाना है। क्या मतलब चौबीस से पहले हो जाना है, ये आप मानिए, ये मेरा अंदाजा, मेरा कयास, मेरा अनुमान कहता है। ठीक है, हम्म, ठीक है। मोटिवेशनल जी हैं, छवि शंकर जी हैं, सावित्री तिवारी जी हैं, बहुत बढ़िया, धन्यवाद। और तिलक नागपुरे जी हैं, तनु पांडे जी हैं, भारती कुमारी शास्त्री जी हैं, नाइस, धन्यवाद। और, और तमाम लोग हैं। ठीक है कि धूरी भ-, अब जैसे उन्होंने रसखान का कहा ना कि धूरी भरे अति शोभित श्याम जुतैसी बनी सिरे सुंदर चोटी, खेलत खात फिरे अंगना पग पैजनी बाजत पीरी कछोटी, वा छवि को रस खान बिलोकत वारत काम कला निज कोटि, और काग के भाग बड़े सजनी, हरि हाथ सो ले गयो माखन रोटी। काग के भाग बड़े सजनी, हरि हाथ सो ले गयो माखन रोटी। बहुत बहुत शुक्रिया, आप सभी जुड़े। उम्मीद है आप ऐसे ही प्यार बनाए रखेंगे। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार।